क्या हमें कैल्शियम की टैबलेट खाना चाहिए? सारे माँ बाप बच्चों को दूध पीने को कहते हैं, नहीं पिया तो बोन कमज़ोर हो जाएगी, ऐसा बोलते हैं। ये सच है, कैल्शियम ज़रूरी है। आपकी अगर कैल्शियम की मात्रा कम है बोन्स में तो जरा सा भी पैर मुड़ा और फ्रैक्चर हो सकता है, स्पेशली विमेन में। तो विमेन के अंदर जल्दी कैल्शियम कम हो जाता है क्योंकि मीनोपॉज के साथ साथ ईस्ट्रोजन हार्मोन कम हो जाता है। पर सवाल तो वही है, क्या हमें कैल्शियम का टैबलेट या सप्लीमेंट खाना चाहिए या दूध पीना चाहिए? जो कैल्शियम का पिल होता है, टैबलेट होता है, वो सेम नहीं होती जैसे आप मिल्क पीने से कैल्शियम को लेते हो। बॉडी दोनों चीज़ों को अलग-अलग तरीके से प्रोसेस करती है। बहुत सारी साइंस की स्टडीज़ हुई जो कैल्शियम टैबलेट को लेना अच्छा नहीं मानती, बल्कि कहती है कि ज़्यादा अगर कैल्शियम टैबलेट आप खाओगे तो कोलोन के अंदर जो इंटेस्टाइन होती है वहाँ पॉलिप हो सकते हैं, किडनी में स्टोन बन सकते हैं, हार्ट की आर्टरी में कैल्शियम जमा होकर हार्ट अटैक की कंडीशन बना सकता है। तो 500 मिलीग्राम से ज़्यादा कैल्शियम टैबलेट अगर रोज़ लेते हो तो वो बॉडी के लिए ठीक नहीं है, प्रॉब्लम हो सकती है। वहीं डाइट में कैल्शियम लेने से और फूड प्रोडक्ट के अंदर अगर कैल्शियम लेते हो तो वो कैल्शियम बेहतर एब्जॉर्ब होता है बॉडी के लिए, और बॉडी के अंदर भी बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस होती हैं जहां कैल्शियम अच्छे से उनको हेल्प करता है, उन बॉडी रिएक्शंस को अच्छे से प्रोसेस करता है। अगर आपके खाने में कैल्शियम है, आप बादाम खा सकते हैं, ऑरेंज खा सकते हैं, अंजीर खा सकते हैं, सोयाबीन खा सकते हैं, लो फैट वाला मिल्क पी सकते हैं, पालक खा सकते हैं, दूध में भी, पनीर में भी आपको कैल्शियम रोज का मिल सकता है, वो भी 1000 मिलीग्राम। तो किसी तरीके से कैल्शियम टैबलेट अच्छी नहीं है। साथ में अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं, वेट ट्रेनिंग ले रहे हैं, तो इससे आपकी मसल और बोन दोनों के दोनों बनते हैं और आप अच्छे से चलते फिरते रहते हैं और बॉडी भी अच्छी होती है। तो ये सब बातें ढेर सारी साइंस की स्टडी में प्रूव हो चुकी हैं। फिर भी कुछ केसेस में कैल्शियम टैबलेट लिया जा सकता है, वो भी अपने डॉक्टर की सलाह लेकर। अगर वीडियो पसंद आया है तो फॉरवर्ड करें और like and comment. Thank you.